नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, खास करके उनके लिए जो स्टूडेंट्स हमारे आरपीएफ की तैयारी कर रही हैं, यानी कि RAILWAY PROTECTION FORCE में जो स्टूडेंट्स जाने के लिए सोच रहे हैं या उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले। तो दोस्तों डिफेंस जनरल नॉलेज के हम आज की वीडियो में आपको 10 क्वेश्चन बताएंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1, निम्नलिखित में से कौन सा जल में घुलने वाला विटामिन है? निम्नलिखित में से कौन सा जल में घुलने वाला विटामिन है? ऑप्शंस हैं दोस्तों, option A vitamin C, option B vitamin A, option C vitamin K and option D vitamin D. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 का जो करेक्ट आंसर होगा आपका वो होगा ऑप्शन ए विटामिन सी। तो जल में घुलने वाली विटामिन है दोस्तों विटामिन सी। तो क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए विटामिन सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 2, महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? ऑप्शन है आपके दोस्तों, option A Badayuni, option B Ibn Battuta, option C Abul Fazl and option D Babur. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए बदायूनी। जी हाँ दोस्तों, महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था बदायूनी ने। तो क्वेश्चन नंबर 2 का correct answer option A Badayuni. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 3, मिस्ट्रल एक शीतल पवन है जो यहाँ की घाटी में चलती है। तो दोस्तों मिस्ट्रल एक क्या है? शीतल पवन है, मतलब हवा का नाम है मिस्ट्रल, जो कहाँ की घाटी में चलती है। तो ऑप्शन है आपके, option A Seine, option B Rhone, option C Volga and option D Rhine. तो दोस्तों जो मिस्ट्रल एक शीतल हवा जो है वो रोन की घाटी में चलती है। तो क्वेश्चन नंबर 3 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रोन। तो दोस्तों चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 4, भारत के निम्नलिखित स्थानों में से अपतटीय पेट्रोलियम भंडार कहाँ है? भारत के निम्नलिखित स्थानों में से अपतटीय पेट्रोलियम भंडार कहाँ है? ऑप्शन है आपके दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 के option A Cochin, option B Mumbai, option C Madras and option D Goa. तो क्वेश्चन नंबर 4 का आपका करेक्ट आंसर होगा option B Mumbai high. Next question है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का शुभारंभ किया था। लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का शुभारंभ किया था। ऑप्शन है आपके, सॉरी दोस्तों, लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का शुभंकर क्या है? तो दोस्तों जो शुभंकर होता है किसी भी चीज़ का, हर चीज़ हर ब्रांड का अलग अलग शुभंकर होते हैं। तो लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है माइक्रोसॉफ्ट का, जिसका सॉरी लाइनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसका शुभंकर क्या है आपको बताना है। तो ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए भालू, option B Singh, option C whale and option D penguin. तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी पेंगुइन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपसे कोई भी इम्पोर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको इतनी बात बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सिक्स, बाबर ने तजुक बाबरी नामक अपने संस्करण अपने संस्मरण किस भाषा में लिखे थे? बाबर ने तजुक बाबरी नामक अपने संस्मरण किस भाषा में लिखे थे? ऑप्शन है आपके, option A Mongol, option B Farsi, option C Turki and option D अरबी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का दोस्तों करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी तुर्की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में पिछड़ा वर्ग में उपश्रेणियों बनाने हेतु एक आयोग का गठन किया गया है, इस आयोग के अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है आपके, option A Swatantra Kumar, option B G Rohini, option C Arvind Panagariya and option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी जी रोहिणी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से किस देश ने ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी करने हेतु 2019 से कार्बन टैक्स लगाने की घोषणा की है? तो ऑप्शन है आपके, option A Thailand, option B चीन, option C Singapore and option D Malaysia. तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका option C Singapore. Next question की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर नाइन, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई? अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष हुई? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए 1960 में, ऑप्शन बी 1985 में, ऑप्शन सी 1961 में एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी आपकी 1961 में। तो इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी 1961। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा जीव सबसे प्रथम अंतरिक्ष में भेजा गया? निम्नलिखित में से कौन सा जीव सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया? तो दोस्तों ऑप्शन है आपके चूहा, बिल्ली, कुत्ता और इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले जो जीव गया था वो गया था दोस्तों कुत्ता। तो जिस कुत्ता, ये जो कौन सा कुत्ता गया था, ये इसका नाम भी था दोस्तों, इस कुत्ते का नाम था लाइका। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी कुत्ता। तो कुत्ता सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चन। दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आपके द्वारा लाइक, शेयर और कमेंट ही हमारे लिए हमारी मेहनत का फल होता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे। तो अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे सबसे पहले। तो दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।